साथियों, इन गोर परिवारबादियों ने सरकार चलाने का भी एक बहुत बड़ा फिक्स फॉर्मिला बना रखा है। ये लोग अलग अलग जीलों से मंत्री मंत्री तो बना लेते हैं, अपने वोट बेंक के हिसाब से मंत्री भी ले आते हैं, लेकिन उन मंत्रियों के पास कोई अधिकार नहीं होता है। उनको इलाके बाण देते हैं, बतिजों को कहते हैं ये दो जीले तुमारे, बांजे को कहते हैं ये दिजो जीले तुमारे, बहन को कहते हैं ये जीला तुमारा, और अपसरों को भी मालूम होता है, जो मंत्री बनाये हैं वो तो नाम के हैं, असली मंत्री तो परिवार में ज उपर मिनिस्टर मिनिस्टर के उपर सूपर मिनिस्टर वो परिवार का होता है फिर जो विभाग होते हैं खनन का काम बांजा देखेगा हेल्थ का काम बतीजा देखेगा विभागों को भी परिवार के सूपर मिनिस्टर को बाड़ दिया जाता है और इसलिए नीचे सरकारी त तंत्र को भी मालूम होता है कोई काम बाम करने की जरूत नहीं है जनता का भला करने की जरूत नहीं है बस इस सुपर मिनिस्टर को समा लो अपना सियार ठीक रहेगा अच्छा-च्छा पोस्टिंग मिलता रहेगा और इसलिए सरकारी तंत्र भी बरबाद हो जाता है भाई यो बेनों इस तरह चुप चाप परिवार में बैठे बैठे लोग सरकार में सुपर मिनिस्टर के नाते सारा कपजा करके बैठ जाते हैं कि चोरी छिपी से भाईल ये भी तब तक क्लियर नहीं होती है जब तक कि सूपर मिनिस्टर ने हान कहा हो यानि मंत्री कोई भी हो लेकिन परिवार का सदस्य ही उस मंत्रा लेके ओ चलाता है उसी के काम से बात आगे बनती है भाईयो बैनो क्या ये लोग तंत्र के लिए सम्विधान के लिए सामान ने मानवी की आवशक्ताओं की फूर्ति के लिए ये रास्ता उचीत है गया भाईयो बैनो और इस सब परिस्तिति में वहां के अधिकारियों को परिवार का सदस्य ही कंट्रोल करता है ट्रांस्पर पोस्टिंग भी वो सुपर मिनिस्टर कहेगा तब ही होगी जो सम्विधान के मरियादाओं के बाहर बैटा हुआ है भाईयो बैनो वही सुपरिम होता है परिवार की इच्छा आदेश वही सुपरिम इसलिए परिवारवादी पार्टियां डगर डगर पर सम्विधान का अप्पान करती है सम्विधान को नकार देती है